दोस्तों, इस वक्त England vs Newzealand की दो मैचों की Test series का दूसरा match खेला जा रहा है। वही न्यूजीलैंड को इसके बाद भारत के विरुद्ध वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल भी खेलना है, जिसके लिए भारतीय टीम England पहुंचकर अपनी तैयारी शुरू कर चुके हैं। वहीं न्यूजीलैंड की टीम भी England के विरुद्ध शानदार प्रदर्शन करती हुई नजर आ रही है। इन दोनों टीमों के बीच सीरीज का पहला match ड्रॉ पर खत्म हुआ था, लेकिन उस match में भी न्यूजीलैंड ने बहुत हद तक England को डोमिनेट किया था। वहीं दूसरी match में England की टीम पहले टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया था और England की टीम पहले इनिंग्स में 303 रनों का स्कोर खड़ा कर पाए, जिसके जवाब में न्यूजीलैंड तीन सौ अट्ठासी रन बनाए और फिर England दूसरी इनिंग्स में बल्लेबाजी करने उतरे और तीसरा दिन खत्म होने तक England का स्कोर 9 विकेट के नुकसान पर 122 रन है और England की टीम मात्र सैंतीस रन से आगे है, जिसे देखकर साफ पता लगता है कि ये match पाँचवें दिन तक नहीं पहुंचेगी और इस match में लगभग पूरी तरीके से अपना पकड़ मजबूत कर चुके हैं न्यूजीलैंड। और इस match को न्यूजीलैंड जीतने के बाद वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की फाइनल में भारत के विरुद्ध बहुत जोश के साथ उतरेगी न्यूजीलैंड की ये टीम। और हालिया न्यूजीलैंड की परफॉर्मेंस को देखकर साफ पता चलता है भारत के लिए वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल बिल्कुल भी आसान नहीं रहने वाला। England और न्यूजीलैंड की इस match में England की दूसरी पारी में मैट हेनरी और नील वेगनर दोनों ने ही तीन-तीन विकेट हासिल किए हैं और match की स्थिति को देखकर साफ पता लगता है चौथे दिन ही match खत्म हो जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही था। देश और दुनिया की ऐसी ही छोटी बड़ी अपडेट्स को जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल News Chatter को।